पुरानी कहावत है जब जागोत तब सवेरा और अब नहीं कहावत है जब जागोत तब आनलाइन जिन्दगी में सदा मुस्कुराते रहो, फासले कम करो, देश से दिल मिलाते रहो, दत कैसा भी हो, कोई गं ना करो, आयोडेक्स जंडू बांग खरीदो और लगाते रहो चाहे कितने ही मांगे हस्पिटल में चले जाओ, डॉक्टर को दिखाने के समय बैटना तो स्टूल पर ही पड़ेगा गाओं में लाइट इतनी बार आती चाहती है कि पंका खुद भूल जाता है, दाई गुमना है कि बाई गुगल प्ले स्टूर पर एक नई एप आई है, एक घंटा मुबाइल न चुओ, तो मुबाइल से आवा जाती है, मालिक जिंदा हो या चल बसे आउनलाइन आते ही, कुछ लोग पूछने लगते हैं, क्या कर रहे हो, आउनलाइन है तो फोन ही चला रहे होगी, आउनलाइन बरतन का पर धोई नहीं जाते बाई एक महा कंजूस, मास्टर को दाथ निकलवाने का खर्चा, दाथ के डाक्टर ने दो हजार रुपे बताया, मास्टर जी बोले, कोई सस्ता सा इलाज नहीं है क्या, डाक्टर साहाब डाक्टर बोला, बिना सुन ने इंजिक्शन दिये, पास्टर रुपे में हो जाएगा, पर तर्द बहुत सहना होगा, मास्टर ठीक है डाक्टर साहाब जी, बिना सुन ने किये वाला ही कीजी डाक्टर ने उसका दाथ निकाल दिया, उसे बड़ा अश्यर हुआ, कि मास्टर दर्स से ज़रावी नहीं तडप रहा, बलकि मुस्कुरा रहा है काम होने के बाद, डाक्टर ने अपनी 500 रुपे फीज भी नहीं ली, बलकि अपनी तरफ से उसे 1000 रुपे का इनाम दिया, कि ऐसा बहादूर शक्स उसने जिन्दगी में नहीं देखा शाम को डाक्टर's क्लब मीटिंग में सभी उपस्तीर डाक्टर के साथ, उसने मास्टर नामक पेशन की बहादूरी का किसा बताया सारे डाक्टरों में से एक डाक्टर उठा और चिल लाया, अरे वह मास्टर पहले मेरे पास आया था मैंने उसे सुनी का इंजेक्शन दिया और कहा कि वो आदा गंटा बाहर इंतजार करे आदे गंटे बाद जब मैंने उसे बुलाया तो पता लगा कि वो तो भाग गया है हर बाप का एक बाप होता है उसे मास्टर जी कहते है अगर कोई आपको देखकर दरवाजा बन कर देता है तो याद रखे इट का जवाब पता से देना चाहिए कुम्डी दोनों तरफ से होती है आप भी बहाँ से बन करके बहाँ से भाग जाओ एक सज बात रिष्टा ऐसा हो जिस पर नाज हो कल जितना भरोसा था उतना ही आज हो रिष्टा सिर्फ वो नहीं जो गम या खुशी में साथ दे रिष्टे तो वो है जो हर पल अपनी पन का असाज दे दोस्तो इसी प्रकार के शुद्ध पारिवारिक चुटकुले देखने के लिए वीडियो को एक लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें इससे मुझे मोटिवेशन मिलता है